Hello students, class tenth के मैथ्स के सेकेंड चैप्टर में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग सेकेंड चैप्टर जो कि है पॉलिनॉमियल, इसके फर्स्ट एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। तो मेरा नाम है आकाश सिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Epselon. तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, the graph of y is equal to p x are given in figure 2.10 below. For some polynomial px, find the number of zeros of px in each case. तो बेसिकली हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट polynomials के ग्राफ गिवन है। हमें फाइंड करना है कि इन polynomials के पास कितने जीरोज़ हैं। बस हमें ग्राफ को देख कर ही पता लगाना है कि इन पॉलिनॉमियल के पास कितने जीरोज़ हैं। तो इसका सिंपल सा लॉजिक ये है कि ये जो ग्राफ दिख रहा है ना आपको, ये एक्स एक्सिस को जितनी बार कट करते हैं उतने जीरोज़ पॉलिनॉमियल के पास होते हैं। जो ग्राफ है पॉलिनॉमियल का वो जितनी बार एक्स एक्सिस को कट करेगा उतने ही जीरोज़ उस पॉलिनॉमियल के पास होंगे। ठीक है, तो देख लेते हैं कौन सा ग्राफ कितनी बार कट कर रहा है एक्स एक्सिस को। तो ये वाला ग्राफ एक्स एक्सिस को कट नहीं कर रहा है तो इसके पास कोई भी जीरो नहीं होगा, दैट इज़ आंसर जीरो, क्योंकि ये वाला ग्राफ एक्स एक्सिस को कट नहीं कर रहा है। ये वाला ग्राफ इस पॉइंट पे कट कर रहा है तो इसके पास एक जीरो होगा, इसका आंसर वन होगा। ये वाला ग्राफ एक्स एक्सिस को दो जगह कट कर रहा है, सॉरी तीन जगह कट कर रहा है। यह वाला जो ग्राफ है, ये वाला जो ग्राफ है एक्स एक्सिस को तीन जगह कट कर रहा है, इसलिए इसके पास थ्री जीरोज होंगे। ठीक है, तो पहले का आंसर जीरो है, दूसरे का वन, तीसरे का थ्री। ये वाला ग्राफ एक्स एक्सिस को दो जगह कट कर रहा है तो इसका आंसर दो होगा, मतलब दो जीरोज होंगे। ये वाला ग्राफ एक्स एक्सिस को एक दो तीन चार जगह कट कर रहा है तो इसके पास फोर जीरोज होंगे। और ये वाला ग्राफ एक्स एक्सिस को एक दो तीन जगह कट कर रहा है तो इसके पास थ्री जीरोज होंगे। तो हमारा फर्स्ट एक्सरसाइज सॉल्व हो गया है। इतना ही क्वेश्चन थे फर्स्ट एक्सरसाइज में एनसीईआरटी के। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग सेकंड एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तब तक के लिए गुड बाय।